Hello and welcome to all of you. आज हम लोग N C R T book class eighth mathematics के चैप्टर सिक्स का नेक्स्ट वीडियो पढ़ेंगे। तो पिछले वीडियो में हमने ये पढ़ा हुआ था finding square root through prime factorization, यानी किसी भी नंबर के प्राइम फैक्टराइजेशन करके उसके बाद में उसका square root square root कैसे निकालेंगे, इसको हमने यहाँ पे रीड किया हुआ था। तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पे पढ़ चुके थे और यहाँ पे हम ये सब पढ़ पढ़ लिए थे। लेकिन यहाँ पे जो एग्जाम्पल्स नीचे दिए गए हैं उन एग्जाम्पल्स को हम यहाँ पे एक बार फिर से देखेंगे, क्योंकि इसमें कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे दिए हुए हैं जो आपको अच्छे तरीके से समझ में आने चाहिए। तो इसलिए इस पर भी एक वीडियो मैं बना देता हूँ और इसको आपको देखना है और उसके बाद में एक्सरसाइज आपको सॉल्व करना है। तो ऊपर का जितना था सब हमने पिछले वीडियो में पढ़ लिए हैं। तो इस वीडियो में जो हमारा एग्जाम्पल इसमें दिया है फोर, क्योंकि इसके पहले एग्जाम्पल्स जो दिए हैं वो उसमें आपने पढ़ा हुआ होगा। तो सबसे पहला एग्जाम्पल इस टॉपिक में जो आपका है ये एग्जाम्पल फोर दिया हुआ है। तो इसमें दिया गया है find square root of sixty four six thousand four hundred. तो इसका स्क्वायर रूट हमको निकालने के लिए सबसे पहले इसका हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। जैसा कि प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पे आपको दिया है, सबसे पहले इसको हम टू से डिवाइड करते हैं, फिर ये टू से डिवाइड होता है, फिर भी ये टू से डिवाइड होता है। इस तरीके से इसका प्राइम फैक्टराइजेशन हमने यहाँ पे फाइव तक यहाँ पे हमने फाइंड आउट कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए हमने जब इसका प्राइम फैक्टराइजेशन हमने यहाँ पे निकाल दिया, प्राइम फैक्टराइजेशन निकालने के बाद हमको क्या करना होता है, इसको देखिए जो 64 है इसको हम इक्वल करके राइट करते हैं और उसके बाद जितने भी हमारे जो फैक्टर्स हैं, प्राइम फैक्टर्स हैं, उनके हम पेयर बनाते हैं। कितने पेयर बने यहाँ पे, दो के देखिए four pairs of two and one pair of five. तो इसलिए हम हर एक पेयर में से एक एक नंबर को निकाल के उसका मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। तो देखिए इस, इस पहले पेयर से एक टू हमने निकाला, दूसरे पेयर से हमने दूसरा टू, तीसरे पेयर से यहाँ पे तीसरा टू निकाला और चौथे पेयर से हमने फोर्थ टू और यहाँ फिफ्थ पेयर से आपका फाइव निकल के आया। इसके बाद इसका हम मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं और मल्टीप्लिकेशन के बाद में जो हमारा रिजल्ट होता है वही रिजल्ट हमारा क्या होता है, इसका स्क्वायर रूट होता है। तो ये जो आपको दिया है ये आपका under root sixty six thousand four hundred का जो स्क्वायर रूट आपके यहाँ पे क्या मिलेगा, एट्टी मिलेगा। तो इस तरीके से हमने इसको यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन इस तरीके से आपको दिया है। एग्जाम्पल फाइव में दिया है, is ninety a perfect square, क्या नाइन्टी एक perfect square है? इसका डिसीजन आप कैसे लेंगे? सबसे पहले आप क्या करेंगे, नाइन्टी का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो नाइन्टी का जब आपने प्राइम फैक्टराइजेशन किया तो इस मेथड से आप करेंगे, सबसे पहले टू से कट करेंगे, उसके बाद थ्री से, फिर थ्री से, उसके बाद यहाँ पे नीचे फाइव आ जाएगा। तो इसकी जो प्राइम फैक्टर्स यहाँ पे आप देख रहे हैं टू, उसके बाद थ्री थ्री, उसके बाद फाइव। तो यहाँ पे देखिए सिर्फ थ्री है जिसका यहाँ पे पेयर मिल रहा है, बाकी ना तो यहाँ पे टू का पेयर है और ना ही यहाँ पे फाइव का पेयर है। तो किसी भी नंबर के फैक्टराइजेशन में अगर सभी नंबर्स का, अभी अगर सभी प्राइम फैक्टर्स का पेयर यहाँ पे मिल जाता है तो इसका मतलब होता है कि वो एक perfect square है। अगर किसी भी फैक्टर का, किसी भी फैक्टर का, किसी भी प्राइम नंबर का अगर पेयर यहाँ पे नहीं मिलता है फैक्टराइजेशन में, तो हम कह देते हैं कि ये हमारा जो नंबर है ये perfect square नहीं है। तो ये निश्चित रूप से आपका perfect square नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ना तो फाइव का पेयर मिल रहा है और ना ही टू का पेयर मिल रहा है।
तो इसलिए हमारा ये क्या होगा, perfect square number नहीं होगा। आगे इसमें लिखा हुआ है, आगे देखिए the prime factors two and five do not occur pairs, तो दो और पाँच के पास में कोई पेयर नहीं है, therefore ninety is not a perfect square, एक perfect square नहीं है। That ninety is not a perfect square can also be seen from the fact that it, um, it has only one zero. तो यहाँ पे देखिए एक और फैक्ट यहाँ पे दिया गया है, इसको हम तुरंत देख के बता सकते हैं कि इसके लास्ट में कितना है, सिर्फ एक ज़ीरो है। हमने पढ़ा हुआ है किसी भी नंबर के लास्ट में अगर टू थ्री सेवन एट और ऑड नंबर ऑफ जीरोज अगर आ जाते हैं तो इसका मतलब वो कभी perfect square नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए सिर्फ एक ज़ीरो है, यहाँ पे अगर दो ज़ीरो होता है तब थोड़े बहुत अनुमान रहते कि ये हो सकता है, लेकिन यहाँ पहले से एक ही ज़ीरो है तो इसको हम देख के ही बता सकते हैं कि perfect square नहीं है। अगला यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको दिया गया है, एग्जाम्पल सिक्स में दिया गया है is two thousand three hundred fifty two a perfect square. इसमें पूछा गया है क्या एक perfect square है, if not find the smallest multiple of two thousand three hundred fifty two which is a perfect square. तो यहाँ पे कह रहा है कि three two thousand three hundred fifty two क्या एक perfect square है, अगर ये perfect square नहीं है तो इसका नियरेस्ट मल्टीपल आप फाइंड आउट करिए जो कि perfect square हो। Find the square root of the new number, इसके बाद में जो नया नंबर आपको मिलेगा उसका आपको square रूट भी निकालना है। तो यहाँ पे देखिए, अ, तीन, तीन क्वेश्चन एक साथ यहाँ पे दिए गए हैं। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि ये perfect square है अथवा नहीं है। उसके बाद में आपको इसका एक नियरेस्ट मल्टीपल निकालना है, तो नियरेस्ट मल्टीपल आपको निकालना है जो कि perfect square हो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अभी आगे हम इसको देखेंगे। उसके बाद में जो, जो आपको नियरेस्ट मल्टीपल निकाला जो कि perfect square है उसका square रूट कितना होगा, तो ये तीनों बातें यहाँ पे हम देखते हैं। तो सबसे पहला काम क्या होता है, हम इस नंबर का क्या करेंगे, फैक्टराइजेशन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसका फैक्टराइजेशन किया, सबसे पहले इसको हमने टू से कट किया, फिर टू से, फिर टू से, फिर टू से, उसके बाद थ्री एंड सेवन से इसको हमने क्या किया, कट किया हुआ है। तो इस तरीके से हमने इसका जो फैक्टराइजेशन किया, इस तरीके से यहाँ पे देखिए इसके फैक्टर्स मिल जाएंगे आपको। तो यहाँ पे देखिए टू के तो जोड़े मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे थ्री का जो जोड़ा है यहाँ पे नहीं मिल रहा है, पेयर नहीं मिल रहा है। तो इसको हम देखते हैं सॉल्यूशन में, हम जो इसका फैक्टराइजेशन करेंगे तो टू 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 फिर थ्री और यहाँ पे सेवन का भी पेयर यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, as the prime factor three has no pair, क्योंकि प्राइम फैक्टर यहाँ पे थ्री है जिसके पास में कोई पेयर नहीं है। आगे यहाँ पे देखिएगा two thousand three hundred fifty two is not a perfect square. तो यहाँ पे देखिए पहले क्वेश्चन का आंसर हमको मिल गया, क्योंकि यहाँ पे सभी नंबर्स का पेयर जब मिलता है तब वो perfect square होता है। अगर किसी भी प्राइम फैक्टर का पेयर नहीं मिलता है तो वो perfect square नहीं होता है। तो यहाँ पे थ्री का पेयर नहीं मिला, इसलिए हमारा पहला आंसर तो मिल गया, not a perfect square, एक perfect square नहीं है। आगे देखिए three gets a pair then the number will become perfect square, लेकिन अगर थ्री यहाँ पे एक पेयर इसको थ्री को मिल जाता है तो ये perfect square हो जाएगा। तो इसलिए हम इसको क्या करते हैं, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो हमने जब इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया इस नंबर को, देखिए दोनों साइड में हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे जब दोनों साइड में इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तब देखिए एक perfect square आपको मिल गया। तो इसलिए यहाँ पे now each prime factor in a pair, तो इसलिए अब यहाँ पे देखिए जो इसका नियरेस्ट मल्टीपल, यानी इसमें पूछा गया था two thousand three hundred fifty two का नियरेस्ट मल्टीपल कौन सा है जो कि perfect square है। तो इसका नियरेस्ट मल्टीपल जो होगा इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका नियरेस्ट मल्टीपल मिल जाएगा जो कि इसका perfect square होगा। अब हम क्या करते हैं, इसको हमने मल्टीप्लाई करके perfect square बना लिया। अब इसमें यह भी कहा गया है कि जो नया नंबर आपको मिल रहा है नियरेस्ट मल्टीपल उसका square रूट क्या होगा। तो इसका square रूट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सारे जो हमारे पेयर्स बने हुए हैं सभी पेयर में से एक एक प्राइम फैक्टर को हम निकाल के उनका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। तो निश्चित रूप से यहाँ पे देखिए ये जो आपका नियरेस्ट मल्टीपल मिला आपका सेवन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स मिला, ये perfect square number मिला। उसके बाद में दस the required smallest multiple, तो इसका जो two hundred, two thousand three hundred fifty two का जो नियरेस्ट मल्टीपल होगा वो होगा सेवन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स जो कि perfect square होगा। अब इसका अगर आपको सेवन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स का अगर आपको square रूट निकालना है तो इसका फैक्टराइजेशन सेवन थाउजेंड इसका फैक्टराइजेशन ये दिया है, और जितने भी पेयर्स हैं सभी पेयर्स में से हम एक एक नंबर को निकाल के और उनका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। तो इस तरीके से इसका यहाँ पे क्या मिल गया आपको, इसका square रूट मिल गया। तो नियरेस्ट मल्टीपल कितना हुआ आपका सेवन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स हुआ, और इस सेवन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स का जो square रूट होगा आपका एट्टी फोर यहाँ पे निकल के आ रहा है। आगे यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एक सेवन आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या करें, find the smallest number by which nine thousand four hundred eight must be divided so that the quotient is a perfect square. तो इसमें पूछ रहा है कि एक ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर आप फाइंड आउट करिए कि हम इसके अगर इसमें से अगर डिवाइड कर दें उस नंबर से तो यहाँ पे जो आपका क्वोशेंट निकलेगा वो एक perfect square हो जाएगा। Find the square root of the quotient, तो क्वोशेंट का square रूट भी आपको निकालना है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहला काम क्या होगा कि आपका जो नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड एट है इसका आप क्या करेंगे, इसका फैक्टराइजेशन करेंगे। तो इसका फैक्टराइजेशन यहाँ पे आप करेंगे जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो सबसे पहले इसका हम प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पे करते हैं। देखिए प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पे हमने कैसे किया, ध्यान से देखिएगा। सॉल्यूशन में दिया गया बी है नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड एट, तो इसका फैक्टराइजेशन आप बिल्कुल उसी मेथड से करिएगा। यहाँ पे जो आपका मेथड है इस तरीके से, तो करने के बाद में यहाँ पे देखिए आपको ये मिलेगा, सभी के पेयर्स मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे थ्री का पेयर यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। तो थ्री का पेयर यहाँ पे नहीं मिलेगा, इसके लिए हम क्या करेंगे, आगे देखिए बी divide nine thousand four hundred eight by the factor three. अगर इसको हम फैक्टर थ्री से यहाँ पे डिवाइड कर देते हैं तो हमको क्या मिलेगा, डिवाइडेड बाई थ्री। तो यहाँ पे जब हम इसको, ये नंबर है इसको जब हम थ्री से डिवाइड कर दें तो आपका ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएगा। तो इसलिए जो आपका नया क्वोशेंट बनेगा इसमें देखिए तीन पेयर दो के होंगे और एक पेयर आपका सेवन का होगा, और इस तरीके से जो नया नंबर आपको मिलेगा वो आपका perfect square number होगा। तो यहाँ पे देखिए इसको जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो इस तरीके से ये जो नंबर नया आपको मिलेगा इसमें थ्री हट जाएगा, क्योंकि थ्री से हमने इसको डिवाइड कर दिया, which is perfect square, जो कि एक perfect square. क्यों, तो यहाँ पूछा गया क्यों perfect square है, तो ये perfect square इसलिए है क्योंकि यहाँ पे देखिए जितने भी इसके प्राइम फैक्टर्स हैं सभी का पेयर इसमें मिल रहा है। इसके जितने भी प्राइम फैक्टर्स हैं सभी के इसमें पेयर्ड हैं, कोई भी अकेला नहीं है। तो अगर कोई अकेला नहीं है तो इसका मतलब ये perfect square होगा।
अब आगे देखिए, therefore the required smallest number is three. तो इसलिए हमको वह रिक्वायर्ड स्मॉलेस्ट नंबर कि अगर हम इस नंबर को थ्री से डिवाइड कर दें तो ये perfect square number बन जाएगा। अब ये जो perfect square number यहाँ पे बना हुआ है ये three thousand one hundred thirty six, इसका स्क्वायर रूट क्या होगा? तो इसके स्क्वायर रूट के लिए जो इसका फैक्टराइजेशन है, इसके सभी जो पेयर्स हैं, सभी प्राइम फैक्टर्स के पेयर में से एक एक को हम लेकर के गुणा कर देंगे। एक इसमें से लेंगे तो टू हुआ, दूसरा इसमें से लेंगे ये टू हुआ, तीसरा इसमें से लेंगे ये हुआ, चौथा इसमें से लेंगे ये हो गया। तो एक एक निकाल के सबको जब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो इसमें हमको क्या मिलता है, फिफ्टी सिक्स मिलता है। यानी जो नया नंबर है उसका स्क्वायर रूट कितना मिलेगा आपको, फिफ्टी सिक्स मिलेगा। अब यहाँ देखिए लास्ट में एक नंबर आपको यहाँ पे दिया गया, क्वेश्चन नंबर एट आपका दिया है। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा। तो इसको हम ध्यान से देखते हैं कैसे इसको किया गया है। इसमें पूछा गया एग्जाम्पल एट आपका दिया गया है, find the smallest square number. इसमें दिया एग्जाम्पल एट में दिया है find the smallest square number which is divisible by each of the numbers six nine and fifteen. तो इसमें स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर आपको निकालना है। क्या निकालना है? Smallest square number. तो सबसे पहले हमको एक ऐसा नंबर निकालेंगे जो कि six nine and five fifteen से तीनों से डिविजिबल हो। सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, हम एक ऐसा नंबर यहाँ पे निकालेंगे जो सिक्स नाइन और फिफ्टीन तीनों से डिविजिबल हो। तो इसके लिए हम जानते हैं कि अगर हमको एक ऐसा नंबर निकालना है जो तीनों से डिविजिबल हो तो उसके लिए हम तीनों का एलसीएम निकाल लेते हैं। एलसीएम इसका जब तीनों का हम निकालेंगे तो एलसीएम यहाँ पे क्या निकल के आएगा, देखिए इस तरीके से एलसीएम हम निकालते हैं, आपको पता होगा। हम इसको एक एक करके कट करते हैं, इसके बाद जितने हैं सबको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो इसका जब हमने सबसे पहले यहाँ पे एलसीएम निकालेंगे तो ये यहाँ पे ध्यान से देखिए, इसको रीड करते हैं। This has to be done in two steps. इसको हम दो स्टेप में करेंगे। First find the smallest common multiple, smallest common multiple and then find the square number needed. उसके बाद में आप स्क्वायर नंबर को यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए the least number divisible by each one six nine and fifteen is the LCM. The LCM is LCM of six nine and fifteen is, तो इसका एलसीएम तीनों का यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, नाइन्टी मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पे निकालेंगे, मेथड आपको पता होना चाहिए। तो इसका एलसीएम कितना मिला हमको, नाइन्टी मिला। प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ नाइन्टी is, उसके बाद हम नाइन्टी का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। तो नाइन्टी का हम यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन कर देंगे कर देंगे। तो इसका जब हमने प्राइम फैक्टराइजेशन किया तो यहाँ पे देखिए थ्री का पेयर मिल रहा है और दो नंबर ऐसे हैं जैसे टू एंड फाइव का पेयर हमको नहीं मिल रहा है। सो, यहाँ पे हम क्या करेंगे, B see that prime factors two and five are not in pairs. तो जो prime factor two and five है पेयर्स में नहीं है, therefore ninety is not a perfect square. इसलिए जो आपका नाइन्टी है एक perfect square number नहीं होगा। अब इसको हमको क्या करना है, perfect square हमको बनाना होगा। तो इसको perfect square बनाने के लिए हम क्या करेंगे, in order to get perfect square, perfect square number प्राप्त करने के लिए each factor of ninety must be paired. तो यहाँ पे जो नाइन्टी का हर एक फैक्टर है वो पेयर्ड होना चाहिए।
So we need to make pairs of two and five, इसलिए हमको टू और फाइव का पेयर बनाना चाहिए। Therefore ninety should be multiplied by two multiplied by five, तो इसलिए हम नाइन्टी को जब टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे टू फिफ टू फिफ्थ ज़ा टेन हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक perfect square number आपको यहाँ मिल जाएगा। Hence the required square number is one thousand, ninety multiplied by ten equal to क्या हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए एक मिनट, नाइन थाउ-, नाइन हंड्रेड आएगा, ये थोड़ा सा गलत हो गया। तो ये नाइन हंड्रेड यहाँ पे क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे देखिए जब इसको ये नाइन्टी देखिए एक नंबर है जो कि पहले से इन तीनों नंबर से डिविजिबल है, क्योंकि ये इसका एलसीएम है। अगर इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो नया नंबर मिलेगा वो भी इन तीनों से डिविजिबल होगा। इसके बाद अगर इसको हम फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तब भी ये जो नया नंबर मिलेगा ये आपका इन तीनों से डिविजिबल होगा, क्योंकि नाइन्टी का मल्टीपल होगा। नाइन्टी को अगर दो से मल्टीप्लाई कर दें जो नया नंबर मिलेगा वो भी नाइन्टी का मल्टीपल होगा। इसके बाद में अब ये जो नया नंबर मिला इसको अगर हम फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तो जो इसके बाद का नंबर मिलेगा वो भी आपका एक ऐसा नंबर होगा जो कि नाइन्टी का ही मल्टीपल होगा। तो इसलिए ये सारे नंबर्स इस तरीके से आपको यहाँ पे ये मिल जाएंगे। तो इसका रिक्वायर्ड आंसर आपका ये मिल जाएगा। अब इसके बाद में जो इसमें देखिए क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं, इन सब क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। तो इसमें थोड़े ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं हैं, टेन क्वेश्चंस हैं, तो आप पाँच पाँच क्वेश्चन करके दो दिन में इसको सॉल्व करिएगा। और इसको हम यहाँ पे आपको एक्सरसाइज सॉल्व करने के लिए दे देते हैं। और इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.